नमस्कार मैं हूँ आपके साथ कंचिन भारत वो आज स्वागत करती हूँ आप कवन इंडिया हिंदी में आज चिनावी सफर के इस बुलिटेन में बात होगी तमिलनाडू की अरा कोनम लोगसवा सीन थी जहां से AI ADM के सांसर जी हरी सांसर है इभूने साल 2014 के चिनाव में इस सीट पर DM के प्रत्याशी N.R. इलांगो को 2,40,766 वोटों से खराया था जी हरी को यहां 4,93,534 वोट में थे तो वहीं N.R. को माजर 2,52,768 वोट नसीब हुए थे उस साल यहां पर नंबर 3 की पोजीशन पर PM के थी जिसके प्रत्याशी की केवल 2,33,762 वोट में थे तो वहीं N.R. के स्थान पर कॉंग्रिस थी जिसके प्रत्याशी को केवल 56,327 वोटों पर संतोश करना पड़ा था अराकोनम तमलनाडू का रेलवे टाउन हैं ये वेलोर जिले से करीवे 60 किलोमीटर की दूरी पर सिक है ये राचिय के गर्म स्थानों में से एक है इसका प्राची नाम अरू थानमेज कुंदरम था जो की हैजगन 6 बुजाव का संकेत देता था जिसके हिसाब से इस स्थान के 6 भागों में महतुपोन स्थान है बहुत सारी धार्मिक, सांस्कृतिक और एतिहासिक वे रासतों को खुद में समीटे अराकोनम की जन संख्या 14,89,129 है जिसमें से 60 प्रतीशत अबादी गाउं में रहती है और 49 प्रतीशत लोग शहरों में निवास करते हैं यहां पर 22 प्रतीशत लोग ऐसी वर्ग के हैं तो एक प्रतीशत ऐसी वर्ग के हैं संसदीय श्वेत्र बन्नी के बाद यहां पर पहला आम चुनाव 1967 में हुआ था जिसे कि DMK ने चीता था इसके बाद 1971, 1977, 84, 89 और 91 के चुनाव यहां पर कॉंग्रिस ने चीत दर्च की थी उसके विजय रत पर विराम लगाया साल 1996 के चुनाव में तमिन मरेला कॉंग्रिस ने जीए जिसने यहां सफर होकर सब को चौका दिया था साल 1998 के चुनाव में यहां पर AIA DMK ने जीत दर्च की तो है 1999 का चुनाव यहां पर DMK ने जीता साल 2009 के चिनाव में इस सीट पर DMK की वापसी हुई और साल 2014 का चिनाव AIA DMK ने यहां जीता और जी हरी यहां से जीत का लोगसभा पहुचे किसमबर 2018 के रिपोर्ट्स के मताब एक सांसा जी हरी के पिछली पांस सालों के दौरान लोगसभा में उपस्तती 89 प्रतीशत रही और इस दौरान उन्होंने 57 डिबेट में हिस्सा लिया और 500 प्रशन पूचे साल 2014 के चिनाव में इस सीट पर कुल मतदाताओ के संख्या 14,1545 थी जिसमें से मांत्र 10,89,022 लोगों ने अपने मतों का प्रियोग किया और मतदान किया जिसमें पूर्शो के संख्या 5,43,546 और महिलाओ के संख्या 5,45,506 थी आंकडों से साफ है कि इस सीट पर शुरू से ही बहुत सारी पार्टियों का कपसा रहा है लेकिन मुख्य मुकाबला DMK और AI ADMK के बीच ही है इसलिए इस बार भी इस सीट पर इनी दोनों के बीच मुख्य मुकाबला होगा ऐसी उमीद की जा सकती है साल 2014 के जिनाव से अब के सियासी समीकरन में काफी परिवर्थ हुआ है साल 2014 के जिनाव में AI ADMK ने इस सीट पर जीत दर्च करके सफलता का नया परचम लहराया था यही नहीं तब मुख्य मंत्री जैललिता के निर्तित्व में AI ADMK ने लोगसभा जिनावों में पूरे राज्य में काफी अच्छा प्रदर्शन किया था लेकिन जैललिता के निधन के बाद AI ADMK में काफी बिखराव हो गया है फूट की शिकार हुई AI ADMK को काफी संखर्श का सामना करना पड़ रहा है ऐसे में इस सीट को अपने पास बचा कर रखने में उसे काफी मशक्कत करनी पड़ सकती है तो वहीं विरोधियों की भी पूरी कोशिश इस सीट को वापस अपनी छोली में डालने की होगी देखते हैं शेह मात के इस खेल में जीट का सहरा किसके सर पर सजदा है आज के सफर में बस इतना ही जल्द हाजिर होंगे नई संसदिय सीट के इतिहार गोल के साथ नवसका